नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर समृती, आपका अपने यूट्यूब चानल डॉक्टर खारी पर स्वागत करती हूँ आज हम जानेंगे एक होमिपेथिक मेडिसिन के बारे में, जिसका नाम है सैनेगा सैनेगा जो मेडिसिन है, वो आप लोगों के रेस्पिरेटरी सिंटम्स में दी जाती है रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स होने पर आप सैनेगा का इस्तेमाल करते हैं अब रेस्पिरेटरी सिंटम्स जो है, वो कहीं तरीके के हो सकते हैं जिन के अंदर SANAG不要 Medicine जो है वो इस्तेमाल की जाती है तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि सनैगा जो है वो कौन-कौन से symptoms होने पर यूज की जाती है और किस तरीके से लेनी चाहिए तो आये शुरू करते हैं और जानते हैं सनैगा homeopathic medicine के बारे में सैनेगा जो है वो आप लोगों के respiratory symptoms जैसे कि आप लोगों को सांस लेने में कठिनाई हो रही हो या आप लोगों को कफ की शिकायत हो रही हो तब इस्तेमाल की जाती है ये जो दवा है ये ब्रॉंकाइटस में यूज होती है अस्थमा में यूज होती है ब्रॉंकियल अस्थमा के अगर आप लोगों को शिकायत रहती है तब ये दवा का यूज किया जा सकता है इसके साथ ही अगर आप लोगों को लंग्स में पानी भरने की शिकायत हो गई है आप सेनेगा लेकर अपने symptoms में आराम पा सकते हैं इसके साथ ही अगर आप लोगों को अस्थमा की शिकायत रहती हो अस्थमा यानी की अगर आप लोगों के respiratory tract के अंदर inflammations हो रहे हैं और आप लोगों को सांस लेने में बहुत ज़्यादा कठिनाई हो रही है आप लोगों का जो oxygen है वो properly अंदर नहीं जा पा रहा और उसकी वज़े से आप suffocative feel करना शुरू करें साथ ही आप लोगों को खांसी की शिकायत जो है वो आना शुरू हो जाए तब आप ये दवा सेनेगा का इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने symptoms में आराम पा सकते हैं अगर आप लोगों के nostrils के अंदर आप लोगों को feel हो रहा है कि inflammation हो जुका है और साथ ही उसके अंदर आप लोगों को खारिश feel हो रही हो या आपका watery nose हो गया हो तब भी आप ये दवा का सेवन करके अपने symptoms में आराम पा सकते हैं इसके साथ अगर आप लोगों को coughing की शिकायत बहुत ज़ादा रहती हो खांसी तनी ज़ादा हो रही हो कि आप लोगों को बहुत ज़ादा परिशानियों का सामना करना पड़ रहा हो तब भी आप सेनेगा का इस्तेमाल कर सकते हैं खांसी भी आप लोगों को अपने lungs में कुछ शिकायते होने की वज़े से आती है कई बार आप लोगों के lungs के अंदर पानी भर जाता है जिसकी वज़े से आप लोगों को ऐसी शिकायते आना शुरू हो जाती हैं तब भी आप ये दवा का इस्तिमाल कर सकते हैं सेनेगा लेने से आप लोगों के लंग्स के उपर असर होगा और वो उसको ठीक करेंगे जिससे कि आप लोगों के जो symptoms हैं वो आने बंद हो जाएंगे इसके बाद अगर हम बात करें तो आप लोगों को bronchitis में भी इस्तिमाल की जाती है bronchitis यानि की अगर आप लोगों की जो ducts हैं उनके अंदर अगर inflammation हो गई है तब आप ये दवा ले सकते हैं उनकी वज़े से आए हुए जितने symptoms हैं उनमें ये दवा जो है सेनेगा ये relief दिलवाती है इन सब शिकायतों के साथ अगर आप लोगों को rattling हो रही है सांस लेते समय अगर आप लोगों की छाती के अंदर से आप लोगों को कुछ आवाज आ रही हो गुड़ गुड़ जैसी वो बहुत धीमी आवाज होती है पर आप लोगों को महसूस हो रही होती है तब आप ये दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं इसके साथ ही अगर आप लोगों के चेस्ट के उपर आप लोगों को भारी पर महसूस हो रहा हो और कुछ दर्द रहता हो तब भी आप ये दवा लेकर अपने सिंटम्स में आराम पा सकते हैं इसके साथ अगर आप लोगों को बोलने के अंदर शिकायत आ रही हो यानि की गले में होर्सनेस हो रही हो यानि की बोल जो है आप लोगों का नहीं निकल रहा हो और उसकी जगे आपको खड़खड हो रही हो बोलते हुए तब आप ये दवा का इस्तिमाल कर सकते हैं और अगर सांस लेते हुए विजिंग की शिकायत हो रही हो या विस्लिंग हो रही हो तब भी आप सैनेगा लेकर अपने सिंटम्स में आराम पा सकते हैं रेष्पिरिेटरी सिंटम्स में तो सैनेगा अच्छा पासा करती है तब भी ये दवा अच्छा काम करती है आप लोगों के आईस विजशन पासा को चाहुए हो यूजली अस्थमा के साथ आप लोगों को आईज की सिम्टम्स देखने को मिल जाते हैं बहुत बार और अस्थमा की वज़े से आप लोगों को और सिम्टम्स भी आ जाते हैं जैसे कि आप लोगों के कुछ तमक के सिम्टम्स आने शुरू हो जाते हैं तब भी ये दवा का इस digestive problems हो गए हो, gas बनना शुरू हो गया हो, heart burn हो रहा हो, जलन हो रही हो, तब भी आप लोगों को कई बार asthmatic attacks आ जाते हैं, ऐसी situation में भी सेनेगा का इस्तेमाल किया जा सकता है, सेनेगा medicine जो है, ये काफे सारी potencies में आती है, सारी homeopathic medicines जो है, वो mother tincture के form में भी आ सकती है, कुछ potencies होती है, उनके form में भी आ सकती है, तो depend करता है कि आपकी स्वेरटी है, किसी बिमारी की, उसके उपर depend करता है कि आपको कितनी dose या कितनी potency जो है, दी जानी चाहिए, साथ ही आप लोगों का age factor या आप लोगों का जो gender है, उसके उपर depend करता है कि कितनी dosage आप लोगों को ठीक रहेगी, कितनी potency के अंदर ठीक रहेगी, तो आप सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद